देखिए, हम उस बयान से हम तफरका रखते हैं। हमको लगता है कि उनका बयान जल्दीबाजी में दिया गया बयान है और कहीं ना कहीं उनके जो बहुत थॉटफुल बयान नहीं है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। bihar के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर का रामचरितमानस पर दिया गया विवादित बयान जदयू के लिए गले की फांस बन चुका है। जी हां, जदयू के नेता अब इस बयान पर ऐसी स्थिति में हैं कि उन्हें न निगलते बन रहा है न उगलते बन रहा है। bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पहले ही इससे किनारा करते हुए कहा कि उन्हें तो कुछ मालूम ही नहीं है, लेकिन अब bihar सरकार में ही मंत्री Ashok Chaudhary ने यह जरूर कहा है कि उन्होंने बयान को सुना है। नीतीश कुमार ने तो बयान को भी नहीं सुना था, लेकिन Ashok Chaudhary ने कहा है कि उन्होंने चंद्रशेखर के बयान को सुना है, लेकिन चंद्रशेखर का जो बयान है यह बयान जल्दबाजी में दिया गया एक ऐसा बयान है जिससे जदयू सहमत नहीं है। उन्होंने यह भी कहा है कि जो चंद्रशेखर का रामचरितमानस पर दिया गया विवादित बयान है यह एक जल्दबाजी में दिया गया ऐसा बयान है जिसके लेकर के जो जनता दल यूनाइटेड इससे किसी कतई सहमत नहीं है, यह उनका निजी मत हो सकता है। चंद्रशेखर के बयान पर पहली बार जदयू के किसी बड़े नेता ने इस तरीके से खुलेआम मीडिया में आकर के अपनी बातों को रखा है। नीतीश कुमार ने तो चुप्पी ही साध रखी थी, लेकिन अब Ashok Chaudhary ने क्या कहा है हम आपको सुनाते हैं उनका पूरा बयान।
देखिए, हम उस बयान से हम तफरका रखते हैं। हमको लगता है कि उनका बयान जल्दीबाजी में दिया गया बयान है और कहीं ना कहीं उनके जो बहुत थॉटफुल बयान नहीं है। रामचरितमानस सनातन हिंदुओं के का धर्म ग्रंथ है और इसके ऊपर बहुत से लोगों का विश्वास है। आज भी जो हिंदू परिवार है उसके यहाँ पर सुंदरकांड रामचरितमानस का बजाबता हर रोज पाठ होता है। उसके बाप दादा, उसके माता पिता रामचरितमानस के का पाठ करते हैं, रामचरितमानस की चौपाई को पढ़ते हैं, सुंदरकांड का पाठ होता है। तो वैसे चीज़ों के ऊपर किसी तरह का इस तरह का बयान देना ये उचित नहीं है। और जिस चौपाई का उन्होंने उल्लेख किया है वो चौपाई को उन्होंने जो कहा है कि मैं अधम जाति विद्या पाए भयउ जथा अही दूध पियाए, मतलब कि उन्होंने इसको इस तरह से पुटअप किया है कि जो छोटी जाति के लोग हैं अगर वो विद्या पाते हैं तो वो एक तरह से सांप को दूध पिलाने के भांति है। इस तरह से उन्होंने प्रोजेक्ट किया है। मगर ये तुलसीदास जी ने ये नहीं कहा, ये कहीं ना कहीं किसी उदाहरण का, किसी न किसी चौपाई को उन्होंने जो पुटअप किया है वो दूसरे तरह का है। वो पंक्ति काक भुसुंडी जी का है। संदर्भ यह है कि वह अपने शैव गुरु के पास शिक्षा लेने गए थे, तब गुरु ने कहा था कि शिव राम के भक्त हैं, यह सुनकर मुझ शिव भक्त को, जो शिव भक्त थे, उनको बहुत गुस्सा आया। तब उन्होंने क्रोध का कारण बताते हुए कहा कि मैं अधम जाति का होने के कारण विद्या पाकर उसी तरह हो गया था जिस तरह से सांप दूध पीकर हो जाता है। इसलिए आप किस चीज़ को कहाँ पुटअप करते हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। है तो चौपाई, लेकिन किस संदर्भ में वो चौपाई कही गई है ये भी तो प्रोजेक्ट करिए, ये भी तो लोगों को बताइए। अगर इस तरह से आप रामचरितमानस के चौपाई को लोगों के बीच में रखिएगा और आप प्रदेश के शिक्षा मंत्री हैं रखिएगा, तो लोगों में जो नौजवान लोग हैं उनमें भ्रम पैदा होगा कि ये रामचरितमानस सही नहीं है, जबकि रामचरितमानस पर विश्वास हजारों साल से लोगों को है। महर्षि वाल्मीकि जी ने लिखा था, तब रामचरितमानस इतना पॉपुलर नहीं हुआ था क्योंकि वो उनकी भाषा बहुत क्लिष्ट थी, और उसके बाद तुलसीदास जी ने उसको सिंप्लीफाई किया और तुलसीदास जी ने उसको सिंप्लीफाई करके उसको जन जन तक पहुंचाया। और सबसे बड़ी बात है कि रामचरितमानस में सबरी कौन था, रामचरितमानस में वो नाविक कौन था, मलाह कौन था जिन्होंने भगवान राम को पार कराया नदी। तो इस तो पूरी रामचरितमानस तो जो कहता है, में जो दोहा है उसमें एक और चौपाई है, जाति पाति धनु धर्म बराई, प्रिय परिवार सदन सुखदाई, सब ताजी तुम्हारी रह उराई, तेही के हृदय रहु रघुराई। मतलब गोस्वामी जी महर्षि वाल्मीकि के माध्यम से कहते हैं कि प्रभु श्री राम जात पात धन धर्म बरप्पन सब जिसने छोड़ दिया है उसी के हृदय में विराजते हैं। तो आप कॉन्ट्रडिक्शन को कैसे कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हैं? एक चौपाई बोल करके आप पूरे प्रदेश देश में आपने पूरा सेंसेशन पैदा कर दिया, सनसनी पैदा कर दिया। दस लोग आपको खिलाफ में आपके बोल रहे हैं और इससे महागठबंधन के लोगों को के बारे में एक भ्रम पैदा हो रहा है कि हम लोग जो है हिंदू और रामचरित्र मानस विरोधी हैं। हम लोग क्यों रामचरित्र, हम तो को एग्जिस्टेंस की बात करते हैं कि हिंदू धर्म के प्रति भी हमारा सम्मान है। हमारे नेता नीतीश कुमार जी पूरे जगह भगवान राम की जो शोभा यात्रा निकलती है, कौन नहीं जानता है कि हर बार भगवान राम के शोभा यात्रा में नीतीश कुमार शामिल होते हैं। तो वो तो एक तरह से सम्मान दिखाते हैं उनको, जो जो लोग भगवान राम के प्रति शोभा यात्रा में शामिल होते हैं उनके प्रति सम्मान दिखाते हैं, आदर दिखाते हैं। दुर्गा पूजा में हर पंडाल मंदिर में घूमते हैं और पूरे सूफी सेक्टर को, चाहे वो फुलवारी हो, चाहे मित्तन घाट हो, चाहे मनेर शरीफ हो, चाहे बिहार शरीफ हो, सबको नेता ने डेवलप करने का काम किया है। उसी तरह से जब दो सौ पचासवां गुरु गोविंद सिंह की जयंती हुई, किस तरह से पूरे देश के लोग आए थे और कैसे किस तरह का उन्होंने व्यवस्था किया था। आज भी पंजाब के मुख्यमंत्री ने कहा था उस समय कि पंजाब में हम इस तरह की व्यवस्था नहीं कर सके जिस तरह की व्यवस्था नीतीश कुमार ने bihar में किया है। तो हम तो कोएग्जिस्टेंस की बात करते हैं कि हम साथ में मिल करके रहें, साथ में मिल करके जाएं। तो इस तरह की भाषा और इस तरह की बात को, बयानबाजी को बंद करना चाहिए।
माफी नहीं मांगेंगे, माफी मांगना चाहिए।
मांगेंगे।
नहीं, माफी नहीं मांगेंगे वो अलग बात है, क्योंकि आरजेडी ने तो अब आरजेडी ने के, के जो प्रवक्ता उन्होंने तो साफ साफ कह दिया है कि ये उनका निजी मामला है। तो अब निजी मामले में, लेकिन हम तो उनका निजी मामले को भी कंटेम्प्ट करते हैं कि ये गलत है। इस तरह की बात कि हम बहुजन की बात कर रहे हैं, हम इसकी बात कर रहे हैं, ये सरासर गलत है। पूरा बहुजन भगवान श्री राम चरितमानस पर विश्वास करता है और उसके रामचरितमानस के प्रति अपना श्रद्धा रखता है।
वापस लेना चाहिए उनको। आज कैबिनेट में आपकी भेंट होगी उनसे, क्या इस, इस पे बात होगी कि आपने ऐसा जो बात दिया, हंगामा हुआ है?
बयान उनको वापस नहीं, हमको हमको लगता है कि जब आरजेडी ने उनकी अपनी बात, आरजेडी ने उनसे अब वापस ले लिया है, आरजेडी ने कहा ये उनका व्यक्तिगत मामला है, उसके बाद वो उनका व्यक्तिगत मामला है, इसलिए उस पर हम हमारी हम हम ये मानते हैं कि हम लोग को एग्जिस्टेंस विश्वास करते हैं कि किसी भी धार्मिक ग्रंथ जिस पर कि हिंदू भावनाओं का आदर है, सम्मान है, मुस्लिम भावनाओं का आदर सम्मान है, सिख भावनाओं का आदर सम्मान है, हम गुरुवाणी पर क्यों, गुरु ग्रंथ साहब पर क्यों बोलेंगे, हम कुरान पर क्यों बोलेंगे, हम बाइबल पर क्यों बोलेंगे, उसी तरह हम रामचरितमानस पर क्यों बोलेंगे, हम भागवत गीता पर क्यों बोलेंगे? इस पर धार्मिक आस्था जुड़ी हुई है।
इस बयान से महागठबंधन में मतभेद पैदा भी हो सकता है
सर पार्टी का क्या स्टैंड है, एक
नहीं नहीं,
क्या?
बार क्लियर कर दें, जेडीयू का क्या स्टैंड है?
पार्टी
जदयू का क्या स्टैंड है सर?
जेडीयू का तो हम बताएं कि को एग्जिस्टेंस का हमारा स्टैंड हमेशा को एग्जिस्टेंस का स्टैंड है। हमारे नेता को एग्जिस्टेंस पर बिलीव करते हैं, वो हिंदू धर्म के प्रति भी आस्था रखते हैं, मुस्लिम धर्मों के प्रति भी सम्मान और प्यार रखते हैं। और यही कारण है ना कि हमने आपको बताया कि मनेर शरीफ, फुलवारी शरीफ, मित्तन घाट, bihar शरीफ, सब जो सूफी सेक्टर है इसको माननीय नेता ने डेवलप किया है। और गुरु गोविंद सिंह की जयंती 250वां किस तरह से बनी, अब आप जाके देखिए, आज से 15 वर्ष पहले patna सिटी का गुरु गोविंद सिंह का जो जगह था वो क्या था और आज क्या हो गया है। कैसे जो हर साल जो गुरु गोविंद सिंह की जन्म के लिए जो लोग आते हैं बाहर से, उनके लिए ठहरने का, रहने का, तो सम्मान करना is a different thing कि आप लोगों के प्रति सम्मान करते हैं, और आपको अपना नेतागिरी करने के लिए कोई ऐसा बयान कंट्रोवर्शियल दे देना ये अलग बात है।
अयोध्या के एक
वो कह रहे हैं बयान वापस नहीं
बाकी ये जो सर सर ये जो
संत ने अयोध्या के एक संत ने जीभ
लेंगे।
डिमांड उठ रही है कि उनको
काटने की बात कही है।
बयान वापस नहीं लेने की बात कही है उन्होंने।
मंत्रिमंडल से सैक किया जाए, क्या?
बयान वापस नहीं लेने।
देखिए, वो उनका निजी मामला है, बयान वापस लेते हैं नहीं लेते हैं वो उनका निजी मामला है। और आरजेडी ने भी स्पष्ट रूप से कहा है, उनके प्रवक्ता ने, कि ये उनका निजी बयान है, आरजेडी पार्टी को इससे कोई लेना देना नहीं।
अयोध्या के एक संत ने जीभ काटने की हमारी क्या
देखिए, ये भी एक्सट्रीमिस्ट एक एक्सट्रीम है, this is also one of the extreme. कि हम जीप काट लेंगे, हम ये भी जिस तरह से ये पहलवानी कर रहे हैं उसे अगला भी पहलवानी कर रहा है, इससे किसको फायदा होगा? इससे किसको फायदा होगा? जो लोग सेंसिबल हैं, जो लोग सेंसिटिव हैं, जो लोग जानते हैं कि हमें राजनीति करना है, हमें किस सेक्टर को आ, क्या नाम है नर्स करना है, तो आप जो धर्म की राजनीति करके इस देश की बट, इस देश को बंटवारा करके धर्म के नाम पर और राजनीति करना चाहते हैं, उसको तो इससे इस तरह के बयान से और ताकत मिलेगी ना।
क्या बीजेपी प्रोपेगेंडा फैला रही है?
तो बीजेपी को तो फायदा ही हो रहा है इस तरह के बयान देने से, इसमें कहाँ दो
या बीजेपी?
अच्छा सर सर ये
मत है। एक है कि आप स्पर ऑफ द मूवमेंट में कुछ बोल दिए, आप रिएक्ट कर गए और उसका एक देशव्यापी एक इशू बन गया। तो हम अपना, हमारा था कि ये स्टैंड को हम क्लियर करना चाहते थे कि ये स्टैंड हम लोगों की पार्टी का कभी नहीं रहता है। हमारी पार्टी हमेशा कोएग्जिस्टेंस में बिलीव करती है।
वापस ले।